सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ऐप को ही ओपन करना है, ज़्यादा अंदर हम नहीं ले जाएंगे आपको, यहीं से आपका अकाउंट यहाँ पर प्रोटेक्ट हो जाएगा, यानी आपका अकाउंट यहीं से ओपन हो जाएगा। आपको ऊपर में शो करा होगा आपका प्रोफाइल का फोटो होगा, यानी google account का प्रोफाइल फोटो होगा। आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते हैं तो आपका यहाँ पर आ जाएगा अकाउंट। आप जिस भी अकाउंट को आप चाहते हैं प्रोटेक्ट करना, आप यहाँ पर चूज कर लेंगे, जो कि जो भी अकाउंट होगा आप यहाँ पर देख लेंगे। इसके बाद मैनेज योर अकाउंट पर क्लिक करेंगे, जो कि यहाँ पे शो करा होगा मैनेज योर google account, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं तो आपके सामने शो करा होगा आपका यहाँ पर आ जाएगा ईमेल यानी gmail account. इसके बाद आपके सामने शो करा होगा, यहाँ पर शो करा होगा सिक्योरिटी, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, यहाँ पर सिक्योरिटी पर क्लिक करना है। क्लिक करते हैं तो आपके सामने शो करा होगा हैव सिक्योरिटी रिकमेंडेशन, जो कि यहाँ पे दिख रहा होगा। आपको कहता है google कि आप यहाँ पर इन चीज़ों को पूरा कीजिए तभी आपका अकाउंट प्रोटेक्ट होगा, जो कि कहता है प्रोटेक्ट योर अकाउंट। आप इस पर क्लिक करेंगे अपने अकाउंट को सिक्योर करने के लिए, जो कि यहाँ पे कहता है सिक्योरिटी चेकअप, जो कि कहता है यू हैव रिकमेंडेड एक्शंस, जो कि यहाँ पे दिख रहा होगा। और यहाँ पर कहता है कि आप यहाँ पर अपने फ़ोन में लॉक स्क्रीन को नहीं लगाया है, आप यहाँ पर सबसे पहले ऐड कीजिए अपना स्क्रीन लॉक को, तो आप इस पर ऐड कर लेंगे। अगर अभी तक आपने अपना लॉक स्क्रीन को नहीं लगाया है तो आप लगा लेंगे। चलिए मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। इस तरह जो है आप अपना यहाँ पर लॉक स्क्रीन को लगा लेंगे। इसके बाद आपके सामने शो करा होगा यहाँ पर यश I am N, जो कि यहाँ पे दिख रहा होगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गोट इट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने शो करा होगा यहाँ पर सेटअप हो गया, जो कि यहाँ पे दिख रहा होगा। एक और ऑप्शन यहाँ पे शो करा होगा सेफ ब्राउजिंग, जो कि यहाँ पे दिख रहा होगा आपके सामने नीचे में शो करा होगा सेफ ब्राउजिंग, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं तो आपके सामने शो करा होगा सेफ ब्राउजिंग को भी ऑन करना होगा, यानी कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करना है, जो कि यहाँ पे शो करा होगा कंटिन्यू का बटन, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं तो आपके सामने शो करा होगा टर्न ऑन का एक ऑप्शन नीचे में शो करा होगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं तो आपके सामने शो करा होगा आपका यहाँ पर अकाउंट का टर्न ऑन हो जाएगा। सेफ ब्राउजिंग आप यहाँ पर देख लेंगे, जो कि आपके सामने शो करा होगा टर्न ऑन हो चुका है और यहाँ पर शो करा होगा सेफ ब्राउजिंग ऑन हो चुका है। इसके बाद आप यहाँ पर देख लेंगे जो कि आपका यहाँ पर सिक्योरिटी चेकअप हो चुका है और आपका अकाउंट यहाँ पर प्रोटेक्ट भी हो गया है, जो कि आपके सामने शो करा होगा। google कहता है कि आपका अकाउंट यहाँ पर प्रोटेक्ट अब हो चुका है, your account is now protected, जो कि यहाँ पर लिख रहा होगा। इस तरह जो है आप आसानी से अपने अकाउंट को प्रोटेक्ट कर सकते हो। अगर आपका ये चीज़ पूरा नहीं है तो आप पूरा कर लेंगे। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, दीजिए इजाजत। Thank you so much.